हेलो दोस्तो स्वागत आपका हमारे चैनल पे दोस्तो आज हम सीखेंगे पावर बी आई में डेक्स फंक्शन का यूज कैसे करें ये एक न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं हम इस सीरीज को पूरा देखने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेजिए जिससे आने इस वीडियो में हम दोस्तो सीखेंगे सम एंड समेक्स फंक्शन का यूज तो चलिए इनका हम एक बार सिंटक्स देख लेते हैं तो सम के सिंटक्स के अगर हम बात करें तो सम को क्या चाहिए एक सिंगल कॉलम चाहिए जैसे कि आप यहां पर देख पा रहें सम फंक्शन इसको पहले टेबल चाहिए उसके बाद आप यहां पर एक्सप्रेशन दे सकते हैं इसमें क्या करता समेक्स समेक्स is capable of performing row by row calculation यह row by row जाके आपका calculate करेगा जो भी आप इसको expression देंगे तो चलिए कुछ example हम इसके देख लेते हैं उससे पहले हम data वह देख लेते हैं जिस data पर हम काम करेंगे तो यह जो data है इस data पर हम अभी काम करने वाले हैं सम का यूज करेंगे सम एक्स का यूज करेंगे उससे पहले देख लेते एक बाद डेटा इसमें product name है यहां पर quantity है और unit price है तो अब हमें क्या देखना हमें सबसे पहले देखना है कि total quantity कितनी सेल हुई है हमारी इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे sum function का यूज़ करेंगे चलिए एक बार sum function का यूज़ करके देखते हैं इसके लिए हमें क्या करना है home tap पे जाएंगे हम यहां से हमें major मिलेगे new major इस पर हमें click करना है अब इसके बाद यहां पर हमें लिखना है जैसे हम excel में calculate करते हैं same function वैसे ही है हमारा सबसे पहले हम column का name देंगे यहां पर देंगे total quantity अब हम लिखेंगे sum bracket open column name जैसे कि आपने यहां देखा इसको column name चाहित column name हमें क्या sum करना है हमें quantity sum करना है तो यहां पर हम quantity का column देंगे और हम bracket close कर देंगे then enter enter करते ही हमारे पास एक यहां पर नया column बन कर आ जाएगा जिसको मेजर कहते हैं अब इस मेजर के देखने के लिए कितना quantity आया यहां पर हम एक card insert करेंगे और देखेंगे कितना quantity आ रहा है अब इसको हम ले जाके यहां पर put करेंगे यह देखिए 85 quantity total sale ह हुआ है कि यह इस तरीके से हम सम का calculation कर सकते हैं अब चलते हैं अपने समेक्स की तरफ अब अगला question क्या है अगला question यह है कि हमारे पास total quantity है उसका unit price है मुझे क्या चाहिए total value कितना हुआ है हमारा जो sale हुआ है उसकी value क्या है तो value कैसे निकली कि हमारी quantity multiply by unit price तो अब इसके लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे sum x का ओके अब हम चलते हैं अपने फिर से आ गए report view पर यहाँ से new measure कि लिक करेंगे अब यहाँ पर हम लिखेंगे total value total sales value अब यहाँ पर हम लिखेंगे sum x sum x लिखा हमने अब सबसे पहले इसको table चाहिए तो table क्या है हमारा sales data कॉमा अब expression चाहिए expression में हमें क्या देना हमें multiply करना है quantity and unit price का तो सबसे पहले हम देंगे quantity quantity का column multiply का sign लगाएंगे अब यहाँ पर हम देंगे unit price का column unit price का column हमने दे दिया then bracket close and enter अब आप देखेंगे यहाँ पर हमें sale value मिल चुकी है इसको हम card में convert कर देंगे तो यह देखिए हमारे पास यहाँ पर sale value आ गए multiply करके यहाँ पर बिना हम कुछ किए अगर हमें यह चीज सम के थुरू करना होता तो वो सम के थुरू possible नहीं है जो अभी हमने अगर हमें यह करें कि हम पहले quantity का total कर लें उसके बाद multiply का total करके दोनों को multiply कर दें तो गलत होगा क्योंकि यहाँ पर हर unit का price हर product का price अलग-अलग है तो यहाँ हमें row by row जाके calculation करना ही पड़ेगा या तो यहाँ पर हम एक नया column insert करें उसके बाद हम some function का use करके total value निकाल सकते हैं तो समझ में आ गया होगा या some function का use कहां करते हैं और some x function का use कहां करते हैं ऐसे ही interesting वीडियो और देखने के लिए इस चैनल को अभी subscribe करें वीडियो को like करें और अगर कोई भी doubt है आपका तो comment करके हमसे जरूर पूछें Thank you